आप सभी गुरुजनों का नमस्कार है UK PSC प्रधानाचारे सीधी भरती 2024 जो निकली हुई है इसमें पहले चर्चा करते वे मैंने एक दो वीडियो डाले थे और आप सभी लोगों का बहुत प्यार मिला मुझे बहुत सारे व्यूज मिले और मुझ जैसे छोटे यूट्यूब चैनल में इतनी सारी व्यूज की बहुचार हो गई कि मैं मतलब आप लोगों का काफी रिणे रहूँगा और जिंदगी बर आपके इस चीज को ध्यान रखूँगा लेकिन एक चीज मैंने और महसूस की कि बहुत सारे लोगों ने देखा लेकिन सब्सक्राइब करने का कुछ आवे भी थोड़ी बहुत कमी है तो आप लोगों से इस बार भी निवेदन रहेगा कि किरिपया करके सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेर भी कर दीजिए ताकि बाकी अन्य लोग भी इसको देख सकें और बाकी आप लोगों के काफी लोगों के मुझे फोन भी आये थे तो क्योंकि फोन में बहुत सारी चर्चा नहीं हो पाती आने जाने में भी बहुत टाइम लग रहा है और सेकिंड वाले पार्ट की भी आपने बाद बोली जो हमने स्लेबस इसका डिसकस किया था सेकिंड वाले पार्ट का तो सेकिंड वाला पार्ट भी लगबग रेडी है थोड़ी ब्यस्तिता चल रही है मैं बना नहीं पाया बाकि उसके उपर काफी मेहनत हो चुकी है मैं सारा लॉंच करूँगा दो-चार दिन का टाइम दीजिए 15 तारिक के बाद मैं most probably आपके लिए अविलेबल रहूँगो और ऐसे बहुत सारे lectures बना करके आपकी सिवा में फ्रेसित होते रहेंगे तो आज का जो ये lecture है ये हमारा one word substitution के उपर है और उमिद करता हूँ कि आप लोगों को इसको देखने के बाद बहुत जादा वीडियो देखने की इस topic में ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो one word substitution जो है इसमें पहला देखे study of garden plants इसको क्या कहते हैं study of garden plants जो है उसको क्या कहते हैं तो इसका आंसर है होटी कल्चर क्या कहते हैं होटी कल्चर और ये होटी कल्चर में कल्चर वर्ड का उगाना है तो होटी कल्चर का मतलब जैसे garden plants को उगाना हुआ उसी तरीके से विटी कल्चर का मतलब क्या होता है तो विटी कल्चर का मतलब होता है अंगूर की खेती करना है ना अंगूर का प्रोडक्शन करना एपी कल्चर मतलब जो मदुमक्खी जो शहत देने वाली मदुमक्खी है उनकी कल्चरिंग करना मतलब एक तरीके से शहत का प्रोडक्शन करना वर्मी कल्चर मतलब यह जो केचवे थे, वर्मी कमपोस्ट बनाते हैं, उस चीज का कल्चर करना, तो इसे वर्मी कल्चर कहते हैं, तो यह भी बहुत पूछे जाने वाले कुशनों में से, एक है, आगे देखेंगे, अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ, अब उसका आंसर इस नहीं पर दे दिया, ए और Demo का मतलब है लोग, तो लोगों का लीडर मतलब राजनेता कह सकते हैं, उसको घंदी में है है, ना? तो राजनेता को इंग्लिश में क्या बोलते है, Demogog और God वर्ड का मतलब क्या हो गया? नेता तो अब जहां पर भी गौग क्या आएगा सफिक्स आएगा आप समझ जाएंगे कि यहां पर कोई नेता की बात हो रही है लीडर की बात हो रही है जैसे बी ओप्शन में पैडा गौग हमने पैडा गौजी पड़ी थी ना गौजी गौजी मतलब जो उसके अध्यन को गौजी कह रहे है ठीके ना पैडा गौग का मतलब जो बच्चों का लीडर हुआ एक तरीके से टीचर ही हुए ना पैडा गौग मतलब बच्चों का लीडर या टीचर ही कह सकते अगला है psychogog, psychogog मतलब जो mind को पढ़ता हो, ठीके न, जो mind के बारे में पढ़ता हो, brain को जो lead करता हो किसी के, तो उसको बोलेंगे psychogog, तो मतलब आप मिलता जुलता भी सब्द आएगा, तो आप समझ जाएंगे कि ये इससे related चीजे पूछी जा रही है, और आप इस question को प्रिफिक्स और कुछ प्रिफिक्स होते हैं, तो ऐसी चीजों में में ध्यान देना पड़ता है, जैसे अभी मैंने गौग वर्ड आपको यहां पर दिखाया, पिछली बार मैंने culture दिखाया था भी से पहले एपी कल्चर, शिल्वी कल्चर, तो आपको रेशम, शिल्वी कल दिखाया, जो कल्चर आपको जाते हैं, तो साइ आंसर ए जिसका Eminent, एक बहुत एमिननन परसनलेटी है, किसी के लिए कहते हैं, तो Eminent का मतब क्या होता है, बहुत परक्यात आदमी है, इसको लोग बहुत जानते है, तो Eminent है, या फिर यह इस field में है, इसकी Eminence है, मतब इसकी बहुत ख्याती है, eminent word ठीके न, इसके बाद B में दिया हुआ है हमने veteran, veteran किसे कहते हैं veteran कहते हैं, दक्ष को, कोई किसी काम को करने में दक्ष है, तो उसको क्या बूलेंगे veteran, और एक और word आता है इससे जुड़ा हुआ, patron patron word का मतलब क्या होता है, patron का भेज रहे हैं, या फिर मेरे को किसी financial requirement थी, तो आपने मेरी उसमें मदद की, तो आप इस वीडियो के for example, patron हो जाएंगे, तो patron word का मतलब समझे, आप patron का मतलब होता है, किसी के लिए जो संरक्षक होता है, उसके लिए patron word यूज होता है, इसके बाद state of living unmarried, unmarried मतलब जो bachelor हो एक तरीके से न, तो उस state को क्या कहते हैं, ठीक है न ब्रह्मचर्रे की अवस्ता कहते हैं उसको तो ब्रह्मचर्रे के लिए इंग्लिश में word आता देखे salibacy, क्या कहते हैं, salibacy जो की शादी न करता हो ठीक है न, salibacy कहते हैं जो की सादी न करता हो लेकिन एक b में देखे हमने polygamy, polygamy का मतलब क्या होता है polygamy का मतलब जो बहुत सारी सादी करते हूं, ठीक है न, मतलब एक आदमी ने तिन चार-चार सादी करती तो वो polygamy हो गया, polygamist हो गया ठीक है न, तो ये polygamy word यहां के लिए आया है इसके बाद एक देखिए, event happening once in five years, पाँच-पाँच साल में कोई event हो रहा है, माल लिजे जैसे election ही हो रहा है, for example आप क्योंकि election हो रहा है, तो election से संबंदित कुछ है, terminology जैसे मैंने अभी आपके लिए demogogog word लेकर का आया नेता के लिए demogogog कहते हैं, तो आपको इससे related भी कुछ है, चीजे पढ़नी पढ़ेंगी, तो event happening once in five years, पाँच साल में होने वाले event को क्या बोलते हैं जी, तो ये कहते है, quinquanial ठीक है, क्या बोलते है, quinquanial दो-तिन बार बोलेंगे, तो आपके उसमा जाएका quinquanial, और इसमें भी again prefix जो quin है, quin का मतलब होता है पाँच से, ठीक है न, पाँच के लिए quin बोलते हैं, चार के लिए क्या बोलते हैं, ठीक है न, जो चार साल में हो रही होगी कोई गटना, उसको लिए quadquanial बोलेंगे तीन साल में हो रही होगी, तो triquanial बोलेंगे, तो आप मेरी बास समझे के prefix में चाहिए हो रहेगा तो ये prefix का मामला है, इसके बाद कुछ event ऐसे होते हैं, जो की 25 साल बाद होते हैं, मान लीजी किसी की anniversary है, किसी चीज को बने हुए 25 साल होगे, तो उसको बोलते है silver jubli, 25 साल के लिए क्या बोलते है silver jubli, अब 25 साल के लिए silver jubli बोलते हैं, तो 50 साल के लिए क्या बोलते है 50 साल के लिए golden jubli बोलते है, और golden jubli के बाद, golden jubli के बाद क्या आएगा diamond jubli आएगा, लेकिन ये 100 साल के लिए 75 साल के लिए ये कितने साल के लिए 60 साल के लिए 60 एर्ज के लिए इसके बाद 100 वर्द सी होने के लिए Centenary बोलते है शत आप दी समारो Centenary ठीक है न जी? आप Centenary वर्ड भी यूज है रखना ये बहुत पूछे जाने वाले words में से हैं इसके बाद next चीज़ देखिए scientific study of earthquake कहीं पर earthquake आ रहा है उसकी scientific study है earthquake की scientific study को क्या बोलते है इसके लिए word आता है जी seismology क्या seismology word आता है seismology का मतलब क्या हुआ चाहां पर earthquake की study को seismology कहते है इसमें और निथोलोजी एक वर्ड और हुआ और और निथोलोजी वर्ड का मतलब और निथोलोजी का मतलब क्या होता है और निथोलोजी का मतलब होता है पक्षी की विज्ञान को पक्रचीों के study को करने को कै बोलते है और-णि久 अरोकॉलोजी इसी तरीके से anthropology इसके लिए मनुश्य के लिए मनुष्य की अधियन के लिए मनुष्य के अधियन के लिए मतलिब क्या हो गया मनुष्य के ब्यहवार का जा उसके evolution का अध्यन करने के लिए anthropology वर आता है इसी तरीके से सिफेलोजी सिफेलोजी किसे अभी election से बात कि न इलेक्शन से संबंदित है सिफेलोजी सिफेलोजी क्या है election से संबंदित उसके लिए कहते है study के लिए science के लिए oncology किसके लिए tumor की study करने के लिए oncology बढ़ आता है tumor की study करने के लिए oncology घ्रओ आता है endomology ये भी बहुछा जाने वाले संब्द है endomology मतलब कीट विज्ञान कु क्या कहते है where शें के लिए करते हैं इसी तरीके से ophthealmology किसे कहते हैं यह कहते हैं आखों की science को जो science आखों से deal करती है मतलब अगर कोई एक doctor है तो ophthalmologist हो जाएगा उसका नाम है ना तो ophthalmologist इसके कहते हैं आखों के बिज्ञान के लिए कहते हैं तो इसके बाद next अच्छा जी इसी बीच में एक चीज और बता दूँ कि मेरे को बहुत सरे गुरुजनों का फोन आया था और वो मुझे कह रहे थे कि सर कुछ strategy बताईए कि पोस्ट में तो उनके पास इतना ज्यादा काम है कि उनका time बहुत कम ही मिल पाता है उनको study करने का पर ये भी सच्चाई है कि बिना पढ़ाई किये वे इसके लिए कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि आप इस मौके को किसी कीमत में भी गवाना नहीं चाहते हैं इसके अलाव आपको मेरे वीडियो लगातार सुनने हैं मैं कोशिश करूँगा कि उस भूसे के डेर में से जो सबसे काम की चीज़े हो सबसे पहले आपको सर्व करूँ उतना time में आप लोगों के लिए spare करूँगा लेकिन आपको पढ़ना तो पढ़ेगा अगर आप पढ़ने का कोई shortcut पूछ रहे हैं तो मैं सच मुझ में बताऊं कि यह बहुत मुश्किल बात है कि पढ़ने का तो कोई shortcut नहीं है इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूं कि आप लोग भी जानते हैं कि आप ही लोग कुछ गिने चुने ऐसे मतलब गुरुजन हैं जिनको मौका मिला है इस एक्जाम को देने का तकरीबन बाइस सो लोगों के form रिसीव हुए हैं आयोग में तो इसका मतलब यह है कि हमारे इतने सारे टीचरों के बीच में से केवल बाइस सो लोग ऐसे प्रतिनी दिये हैं हमारे जो कि इन 666 पोस्टों के लिए अपलाई कर रहे हैं तो कहने का मत अब यह है कि आप लोगों को मौका मिला है you are fortunate enough to have this opportunity मेरे ख्याल से तो आप लोगों को इस मौके को बड़ी गंभीरता से लेना चाहिए एक बहुत पुराना शेहर भी याद आ जाता है यहां पर कि वो कहते हैं कि तुम्हारे घर पे दरवाजा है लेकिन तुम्हें खत्रे क अंदाजा नहीं है और हमें खत्रे का अंदाजा है लेकिन हमारे घर में दरवाजा नहीं है कहने का मतलब है कि आपके पास अगर कुछ मौका है तो सर आप उसको बिलकुल भी जाया न होने दीजिए आप जितना ही महनत हो सकती है करे करिए और आगे continue करते हैं लेक्चर को इ का गवर्मेंट बाइदा उफिसर का मतलब हो गया कुछ अधिकारी ही इस को चला रहे है अगर को एक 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 आदमी उसको चला रहा है तो उसको मोलक्रेसी कह सकते हैं ठीक है ना जाय हो सबिस्वरहर मुतर मतलब sa कुछी लोगों के हात में सत्ता का नियंत्रण है तो उलीगो forma केसी वर्ड property मिले मतलब inherited मतलब वह पीड़ी दर पीड़ी अगर एक वर पीड़ी मिल रहे हैं तो फिर वह पीड़ी कैसी हो जाती है वनसाम-उगठ वाली property नहीं हो उसके लिए वर्ट कौई सा आता है उसके लिए पैटरी मनी वर्ड आता इसके बाद group of many islands एक दीप के समु को क्या कहते है यह बहुत पूछे जाने वाला चीज है तो दीप के समु को क्या बोलते है आरके पे लोग पिलैगो वर्ड किसके लिए आता है इक दीप समु के लिए जैसे इंडोनेशिया एक दीप समु है ठीके न अंडमान निकोवार जो ह आरे आये हैं और यही आते हैं इसके अलावा कोई question नहीं आता है मैंने जो स्रिंखला इसकी बनाई हुई है आप मुझे किसी भी paper में से ढूंड करके बताईए आपको बहुत मुस्किल होगी ऐसा कोई question ढूंडने का जो कहीं आ राखा हो और हमारी series के अंदर वो discuss ना हुआ हो तो इसलिए आप लोगों को इस series को पढ़ना बहुत जरूरी हो जाता है मतब आप पूरी दुनिया के चक्कर लगाने की जगह इसी को पढ़ लें अगर तो मुझे लगता है कि तीन या चार नंबर का जो ही question आने वाला है यह आपको मिल जाएगा free of course आप इसके लिए के और के वली सिंखला को पढ़िए ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है ऐसे ही पांच वीडियो में इंग्लिश में लेकर क्या हूँगा और नाम क्या है इसका चंद्रियान 4 सिरीज चंद्रियान 3 तक की series तो जो है इस रो ने launch कर लिए चंद्रियान 4 सिरीज जो है हम पूरा पूरा देखना है पढ़ना है सुनना है फेर ओफ हाइट अब यहाँ पर क्या होता है फेर ओफ हाइट बहुत सारे लोगों को कुछ कुछ चीजों से डर लगता है कुछ लोगों को किस चीज से डर लगता है हाइट से उंचाई से डर लगता है तो जिन लोगों को उ आइट से डर लगता है, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसको कि जैसे मान दीजिए वो लिफ्ट में जा रहा है, तो लिफ्ट एक बंद डबा है, तो बंद जगा से उनको डर लगता है, तो उसे बोलते हैं क्लेस्ट्रोफोबिया, वैसे वो सब ठीक ठाक हैं, पर बहार से कि कर नहीं लगा जी, तो उनकी हलत खराब हो जाती है, तो इसके लिए क्लेस्ट्रोफोबिया वर्ड आता है, और अगला है जीनोफोबिया, जीनोफोबिया मतलब किसी स्ट्रेंज आदमी से जिसको डर लगता हो, उसे बोलते हैं जीनोफोबिया, और यहां से आप समझ गें, फोबिया का मतलब होता है, डर लगना, डर का आभास हो जाना, ठीके न, इसके बाद आप सेरेमनी ओफ क्राउनिंग किंग, जिसे हम क्या बोलते हैं, राज्यभी सेख बोलते हैं, राज्यभी सेख, तो सेरेमनी ओफ क्राउनिंग किंग, इसके लिए क्या वर्ड आता है, इ इसी तरीके से अगले वर्ड क्या है एक है graduation, graduation जैसे को इसना तक कहते हैं, यह भी एक ceremony है, और convocation क्या होता है, जब कोई उपादी मिलती है, उसको क्या बोलते हैं, वो भी एक ceremony है, तो convocation कहते हैं उसको, इसके बाद do not believe in war and violence, ऐसे लोग जो की war या violence में believe नहीं करते हैं, मतलब उनको क्या बोल सकते हैं, यह बैचारे सांती प्रिया लोग हैं, तो सांती प्रिया लोगों के लिए English में वर्ड आता है pacifism, ठीक है न, यह pacific लोग हैं, pacifism लोग हैं, pacifism हैं उनके अंदर, ठीक है न, और फासिसम एक वर्ड आता है, तो फासिसम वर्ड का मतलब क्या होता है, एक ऐसे लोग जो की racial superiority के मतलब सिकार होते हैं, मतलब वो सुचते हैं हमारे से ज्यादा कोई है ही नहीं, ठीक है न, जैसे हम हिटलर के बारे में पढ़ते हैं, वो फासिस्ट था, ठीक है न, तो फासिस्ट का मतलब क्या हो गया, जिनको की racial superiority की मतलब दिक्कत होती है, ठीक है न, इसी बीच में मैं आप लोगों को एक और छोटी से जानकारी देदूं कि मेरे काफी सारे जो आप लोगों को उपलब्द करा पाए हैं, उसके लिए हमारे मित्र है, पंकज सर्मा जी, उनके study point, study point करके एक रिशी केस में center है, coaching center है, पिछले 12-15 साल से वो रिशी केस में बहुत अच्छी सिवाय दे रहे हैं, और लगबग जितने यहां से निकलने वाले, अच्छी जो आपके से निकलने वाले student होते हैं, रिशी केस के अंदर, वो आपके center से आते, study point से आते हैं, इसलिए अगर आप में से सारी प्रदानाचारी मोहदे, आप लोगों के अगर इस student पूछते हैं, और आप कभी इनके पास भेजते हैं, तो मेरा आप लोगों से निवेदन र कर सकते हैं, या इनकी जितनी fees कम कर सकते हैं, आप किरपा करके इनके उपर भी, आप इस तरीके से, अपने उदार हिर्दे से इनको अपने यहाँ admission देंगे, इसके बाद center of attraction, center of attraction किसी चीज को बोलते हैं, देखे, center of attraction के लिए word आता है, cynosure, cynosure word किसके लिए आता है, center of attraction के ल misanthrope, क्या बोलते हैं, उसको misanthrope, mis word किसके लिए आता है, जहां कि हमारे को कुछ negative सा term है, mis take, गलती हो रही है न, तो misanthrope, मतलब जो anthrop को mis करता हो, मतलब लोगों को ही पसंदा करता हो, इसी तरीके से misogamist, एक word आता है, जो ladies को, women's को पसंदेना करता हो, जिसको शादी म misogamist बोलते हैं, तो इस तरीके से mis word आता है, miso word आता है, तो इसका मतलब आप समझेंगे कि यह negative sense दे रहा है, ठीके, mother of one sister, अब यहां पे भी एक आ गया, mother of one sister, बहन की हत्यारे को क्या कहते हैं, तो बहन के हत्यारे के लिए word आता है, sororicide, क्या आता है, sororicide, इसी तरीके से side word का मतलब आप समझ गए, हत्या हुना, हत्या करना, जैसे हम suicide बोलते हैं, suicide, suicide मतलब अपने की ही हत्या कर दी, suicide मतलब किसी राजा की हत्या कर दी किसी ने, fetricide, fetricide word का मतलब father की ने होती, brother की होती, fetricide मतलब brother की हत्या अगर किसी ने कर दी, xenocide, xenocide मतलब लोगों की हत्या कर दी, ठीके न, और femicide, femicide का मतलब होता, किसी woman की हत्या कर दी, अगर तो उसे femicide बोलते हैं, ठीके जी, तो आप आगे बढ़ेंगे, fair of snake, अभी हमने phobia word खतमी किया था कि फियर ओफ स्नेक भी आ गया फियर ओफ स्नेक बंदा जब हम सापों से डर लगता है दिमाग में भी यह चलता रहता है कि मैं वहाँ जाओंगा तो पतनी कोई साप तो नहीं मिल जाएगा मिरकों वहाँ पे तो इस तरीके को कहते हैं फोबिया ठीके ना और फो लडकियों का ग्रूप लडकियों का ग्रूप है ना उसको बोलते हैं उसके लिए वर्ड आता है बिवाई बहुत ध्यान रखिए बहुत जादा पूछा जाता है बलकिन एक बिवाई एक साइकल का ब्रैंड भी है बिवाई मतलब लडकियों का ग्रूप ठीक है ना उसको ब पार्लियमेंट होता है उल्लूों के गुरूप के लिए आउल्स के गुरूप के लिए क्या बोलते हैं पार्लियमेंट कहते हैं और मदुमक्यों के गुरूप के लिए क्या बोलते हैं हाइव बोलते हैं तो आप इन चारों गुरूप को भी ध्यान रख लिए बहुत जादा प फॉर्म बनायवा है जिसमें आपकी छोटी मुटी जानकारिया और एक लिंक है जो की एक WhatsApp गुरूप बनाने का हमने प्रियास किया जिसमें आप जूड सकते हैं कुछ इसके अलावा आप चाहें तो एक phone number 8979904843 इस पर भी संपर्क कर सकते हैं और इसमें संपर्क करके जो कुछ भी इनके पास study material है आप इनसे मांग सकते हैं तो 8979904843 में या तो आप इसमें call करके आप सारी जानकारी मांग सकते हैं study material मांग सकते हैं या फिर मैंने आपको बोला कि एक group है जिसमें आप जूड सकते हैं तो आप वहाँ से भी study material प्राप्त कर सकते हैं तो इसके बाद आता है हमारा next topic person found of fighting ऐसे लोग जो कि जगडा करना ही पसंद करते हैं मतलब जगडालू लोगों को English में क्या वर्ड कहते हैं बैलिकोज वर्ड आ रहा है इसके लिए बैलिकोज अच्छा मैं आपको बता रहा हूँ यह बैलिकोज वर्ड जो है कभी-कभी किस रूप में आ जाता है antonym synonyms के रूप में भी आ जाता है तो यहाँ पे केवल one word substitution के लिए ही नहीं तयार हो रहा है आपका आपकी vocabulary भी तयार हो रही है और vocabulary से आपको कहाँ पे फाइदा मिलेगा वो दूसरे type के questions करने भी फाइदा मिलेगा कभी-कभी क्या होता है कि हम किसी unseen passes को पढ़ रहे होते इसके बाद cannot be corrected एक ऐसी चीज जिसको कि अब सुधारा नहीं जाता है एक बार हो गया तो हो गया इसको क्या बोलते हैं जिसको सुधारा न जा सके इसका मतलब क्या होता है जिसको अब दुबारा सुधारा नहीं जा सकता इसी तरीके से एक आता incredible जिस बात में विश्वास ही न किया जाए अच्छा incredible इसी तरीके से indeligible हमने सुना है indeligible इंक वो जो हातों में लगाने वाली इंक होती जिसे मिटाया ना जा सके उसे बोलते है indeligible तो यह तीन वर्ड भी आप यहाँ पे दिखेंगे person blamed for wrongdoing एक ऐसा आदमी जिसको की जिसने बेचारे ने किया कुछ नहीं मगर उसको blame हो गया कुछ गलत करने का ठीक है ना इसके लिए हम हिंदी में word क्या use करते हैं इसके लिए करते हैं हम बली का बकरा क्या बोलते हैं इसके लिए बली का बकरा और इंग्लिश में escape goat बोलते है तो escape goat और बली का बकरा एक ही बात हुई तो ऐसे लोगों के लिए कहते हैं जो बेचारा जिसने कुछ नहीं किया मगर उसके बलेम हो गया कुछ गलत करने का इसे के साथ speaking irrelevantly about sacred things ठीक है ना speaking irrelevantly about sacred things मतलब किसी मतलब भगवान के बारे में गलत बोल देना है किसी sacred things के बारे म bless family दूसरी बात है highest point highest point मतलब किसी mountain का जैसे highest point तो इसे क्या बोलते हैं सिखर बोलते हैं na summit इंगलिश में word आता है summit और एक इसी के लिए नाम आता है zenith zenith या summit इन दोनों word को आप इसमें use कर सकते हैं ठीक है one who values practicality one who values practicality का मतलब एक ऐसा आदमी जो practical बातों को ही value देता है उ आपको दो मिनिट में पैचान जाएगा तो practical आदमी को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं प्रयोगात्मक वाला आदमी बोलते हैं ब्यहवारवादी बोलेंगे उसके लिए तो इसके इंगलिश में word आता है pragmatic या pragmatist ठीक है ना तो आपको इसी pragmatist से एक ध्यान आने वाली बात आ गई मैं बहुत सारे लोगों से बात कर रहा हूं और आप लोग मुझे ये भी पूछने हैं कि कोट में भरती को चैलेंज किया गया है और एक नहीं आठ एक अलग-अलग लेबल से क्या कर लगी विए इसमें अलग-अलग petitions लगी विए तो इसके उपर इसका future क्या होगा तो future तो देखें ऐसा है कि future तो future यह वो तो केवल यहां से अंदाजा लगाया जा सकता है लेकिन future का जो मैं अपनी समझ से जो मेरी सामान ने समझ है इसके बारे में मैं आपको कुछ LT वालों को बुरा लग सकता है लेकिन मैं मैं ऐसे भी LT वालों को जानता हूं अगर उन पेसी की शाली को या किसी आयोग की शाली को बता रहा हूं कि क्या आहारता फिक्स करनी है यह थोड़ा उनका जुरिडिक्शन हो जाता है, वो लोग ही decide कर पाते हैं कि आहारता, मतब चैलेंज इसको करना बहुत ही कम label पर ही possible होता है, किसी इसको आहारता को जो आयोग उने डिसाइड की है अब जैसे हमारे पचास वर्से से अधिक वाले गुरुजन लोग गए तो वहाँ पे आहारता का बिंदू क्या है मतब उनकी आहारता का या उसकी प्लीड का बिंदू क्या है वो कह रहे हैं जी आप हमारे राइट टू ऑपर्चुनिटी जो है इक्वल ऑ सकती है तो कोट में जाने का ये मतलब नहीं है कि रुकी जाएगा हो सकता ही आगे बड़े और बहराल जो तयारी करने वाले लोग है उनको तो अपने दिमाग से बिल्कुल हटा देना है कि कि किसी भी तरीगी देखे हमारा दिमाग में बार बार कहेगा अरे यार यह तो लोगों ने इस भरती के को यूं मानके चलना है जिन लोगों ने फॉर्म बरावा है कि यह भरतिया हमारे ले बहुत सुनहरा मौका है हमने इसको किसी कीमत में नहीं जाने देना इसके बाद अगला कोशन देख ले थे around about way of expression मतलब घुमा फिरा के किसी बात को बोलना इसके लिए क्या word आता है circumlocation circumlocation का मतलब घुमा फिरा करके बोलना कोई आदमी होता है वो सीधा जवाब नहीं देगा तो उसके लिए circumlocation या लोकेंट वर्ड आता है लोकेंट का मतलब क्या होता है बोलना लोकेंट है न तो सरकम लोकेशन का मतलब क्या हो गया कि घुमा फिरा के बोलता है जो किसी बात को ठीक है एक ऐसा ही आदमी आता है जो कि किसी बात का अंसर क्या है देगा तो सही लेकिन वो बोलेगा कुछ नहीं, जैसे आप उसे बोलो कि तू कहा जा रहा है, तो वो इस सारे से बोलते हैं, उदर जा रहा हूं, मतलब बोलेगा कम, कम बोलने वाले आदमी को, अल्प भासी आदमी को, कम बोलने वाले आदमी को, उसके लिए वर्ड आता है, क्या टैशी टर और उसके बाहर बिल्कुल नहीं आ सकता ये जितने भी एक्जाम हुए हैं चाहे वो SSC के हैं वो बैंक के हैं या अन्य एक्जाम हैं उन्हें सबका निचोड हमने उसमें किया वा है तो आप उसको जरूर पढ़ लेंगे ऐसी मेरी आपसे उमीद है जो पुराने पुराने सिक्कों को अपने पास रखते हैं आपने बहुत बार देखा होगा प्रदर्शनी भी लगाते हैं इनाम भी जीते हैं तो उसको क्या बोलते हैं जो उनके जानकार होते हैं उन्हें बोलते हैं नुमेस्मेटिस्ट क्या बोलते हैं नुमेस्मेटिस्ट औ आपने देखा होगा बहुत जगा फिलैटेली कलब होता है, मतर्ब एक ऐसा कलब होता है, जहां पर पुराने स्टैंप या पुराने पैसों का सिक्कों का क्या करती है, प्रदर्शनी लगाती है, तो फिलैटेली बोलते हैं, फिलैटेली, ठीक है न, कमिटिंग मडर इन रिवे देटा है, आपने हमारे आधमी को अंदर बंद कर दिया, यह तो फोलिटीकल वेंड़ डट गे अमतलब आपने रिवेंज में हमारे आधमी को अंदर बंद कर दिया, थी heck, आप जैसे देख रहे होगे, के आम आधम पार्टी के बहुत सारे नेता अंदर चलेगे, तो उनके statement कहा रहा है, वो कहा रहा है, यह तो political vend data है, मतलब आपने politically हमारे को committing murder in revenge, जो word मैंने भी आपको बोला था, person who is womanish in habit, कुछ ऐसे लोग होते हैं, जो जेन सोकर के भी womanish character यह habits दिखाते हैं, उनके लिए भी एक word आता है, effeminate, क्या आ that lives in group, कुछ ऐसे जानवर जो कि क्या करते हैं, जुन्ड में रहते हैं, जुन्ड में रहते हैं, तो जुन्ड का word का मतलब आता है, gregarious, ठीके न, ऐसे जानवरों को क्या बोलते हैं, gregarious, ठीके न, जैसे पहले हम मनुष्य लोग भी क्या करते थे, gregarian थे, कैसे थे, इसके बाद आप आगे देखिए, gregarious इसके लिए word आता है, person new to profession, कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो नए नए होते हैं, यह नहीं बोलते हैं, अले नौ सिख्या आदमी आ गया, तो नौ सिख्या आदमी को लगबार नोवाइस बोलते हैं, नोविस यह नोवाइस word आपके लिए use होता है, ऐसे लोगों के लिए, जो कि किसी profession में नौ सिख्या होते हैं, one who do anything for money, और कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिनको पैसे के लिए कुछ भी करवालो, वो पैसे के लिए ही करते हैं, जो कुछ करते हैं, ठीके न, तो इनके लिए भी दो word आते हैं, एक तो इनके लिए बो ओधेंच, ऐसे भी लोग होते हैं, जो दोनों हातों से लिखते हैं, जैसे कि हमने थ्री इडिट में वाईरस का दिखा था, तो ऐसे लोगों के लिए वर्ड आते हैं, ambidextrous, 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 एसे बहुत ज्यादा पूचे वार जाने वाला है, सॉमनेम्भूलिस्ट किसको बोलते हैं जो सोयवे में क्या होता है चलने रखता है जिसको सोयवे में चलने की बिमारे है तो उसको बोलते हैं सॉमनेम्भूलिस्ट बोलते है उसको तो इसके बाद आ जाता है मीजर्स गैसियस प्रैशर ऐसे इंस्टुमेंट को क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं, जी, मैनो मीटर, उसके लिए वर्ड आता है, क्या, मैनो मीटर, ठीके न, आप बहुत बार, डॉक्टर के पास जाते होंगे, और अपने हाथ में, मतलब, आप अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाते होंगे, तो ब्लड प्रेशर चेक करना, मतलब, उसमें स्फिग्नो मैनो मीटर, क्या बोलते हैं, स्फिग्नो मैनो मीटर, और इसी तरीके से वो जो डॉक्टर ने कान में लगाया वा रहता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, अगर पानी को नापना है, जल की मातरा को, तो हाइड्रो मीटर हो जाएगा, इसी तरीक और एक और word आता है ज्यादा पूछे जाने वाला एनिमो मीटर जो कि wind की speed ये intensity को नापता है उसके लिए क्या word आता है एनिमो मीटर speaking many language ऐसे लोग भी होते हैं जो कि बहुत सारी language बोलते हैं उनके लिए word आता है poly god ठीके ना उनके लिए बोलते हैं क्या poly god जो बहुत सारी भासाओं को ज्यान रखता होगा उसके लिए linguistic भी बोलते हैं यहां पे God का मतलब वहा जो भासा का जानकार होता है One who does not get easily pleased एक ऐसा आदमी जिसको की आसानी से मनाया ना जा सके मनाया ना जा सके का मतलब या तो यूं मान लो कि उसको जिद्धी है या यूं मान लो कि वो बिल्कुल उखर दिमाग का है तो उसके लिए word आता है जी fastidious उसके लिए word क्या आता है fastidious और इसके बाद अगला है place for fish ऐसी जगा जहां पे की fish को रखा जाता है मतलब एक कृत्रिम जगा जहां पे की fish को रखा जाए तो उसके लिए तो हम सबको पता है aquarium बोलते हैं लेकिन aquarium के साथ दो और word आते हैं एक आता है वाइवेरियम यहां पे गलती है spelling में वी आई वी ए वाइवेरियम वाइवेरियम और टेरेरियम तो वाइवेरियम ऐसी जगा होती है जहां पे की animal habitat होता है ठीक है ना मतलब animal को रखने के लिए जो जगा बताई जाती है उसको बोलते हैं वाइवेरियम और टेरेरियम ऐसी जगा बनाई जाती है जहां प्लांटों को रखने के लिए जगा बनाई जाती है ठीक है ना प्लांटों को उगाने की जगा बनाई जाती है तो उसको बोलते हैं क्या टेरेडियम इस तरीके से मैंने आज के इसमें 35 डारेक्ट कोईशन और तकरीबन हर कोईशन में 3-4-4 ओप्शन के साथ लगबग लगबग 200 के नजदीक आपको one word substitution यहापे बना दी हैं क्योंकि वीडियो की length भी बहुत important होती है आदे गंटे से उपर हमारी वीडियो बन चुकी है इसलिए मैं चाहूंगा कि आप इनको वीडियो को सुने और मैंने जो number आपको बोले थे एक बार दुबारा से उस number को note down करवा देता हूँ 8979904843 इसमें या फिर मैंने आपको बोला है एक whatsapp ग्रूप जो की हमारे इस वीडियो के साथ नीचे आ रहा है उसको आप जोईन कर लिए जिसमें कि आप इस तरीके के notes वगरा या फिर जो भी मेरे notification वीडियो वगरा के रहते हैं इसको आप आराम से प्राप्त कर पाएंग है और साथ साथ सर अगर आप में से किसी ने अभी तक मेरे वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आप अपने किरपा दरिश्टी बनाए और मेरे चैनल को जो हैं सब्सक्राइब करें बहुत धन्यवाद मैं आगे भी आपक लिए इससी तरीके क사